दिल्ली सहरन रोड पर पावी गाउं के सामने बीकानर के पास रॉंग साइड से आ रहा है तेज रफतार ट्रक ने युवती को कुचल दिया जिसमें युवती के दोनों पैर चले गए हालत गंबीर है ग्रामिडों ने पुलिस को सुचना दी पुलिस नी मोके पर पहुंचकर युवती को स्पिताल में भरती करा है पर जनों ने बताए कि 18 वरसी युवती आफरीन घर से ओफिस के लिए निकली थी रोड पार करते समय हुई गटना युवती ओफिस में काम कर रहे अपने माता पिता का पालन पोसंड करती थी गटना के बाद की स्थिज्यों की तो रो रॉंक साइड आ रहे बहानों का आना जारी रहा सुदाकर सिंग गाजियाबाद समाचाल 24 कि यहां से सावय नोगजी घर से निगली हूँ और निकलने के बाद में रॉट कर रही थी उसने टरकवाला को हाथ दीजिया लेकिन टरकवाला रॉंसाइक तां में रोका नहीं और बच्ची को घशिटा वाज दूर चत ले गिया उसके बाद में उसके जोने टांग पर कर लिए गाड़ी के चालज पर चलग कहा है वो इसका कुछ निए जी फरार हैं सब फरार हो गया सब यह बिग इसमें टोइनगा सिटी ऑफिस जा रही चाहिए अपनी ड्यूटी अब क्या चाहते हैं हम दो यह उसाफ हो पूरा पूरा हमारे साथ में बेडी क्लौधी बेटी है और पीछे और को लड़क है और बच्ची हो तो बच्ची हो दो इसकी तर्बी ने अटारा साल की उपर है उसकी बच्ची निए जवान बच्ची है कि अकेरियों में देते हैं नाम विदुर सर्मा है जी अब है अब जब घठना होई है एक्सिजट्न कि क्या है मांबा जी अबी अलीना जो है मेरे ओफिस में वर्क करती है ठीक है वह अभी शाड़े नौबजे ओफिस के लिए रेडियो के निकली थी और उसी बीच में उसके साथी रास्ते में आद्सा हो गया अभी थाने तक पहुचा दिया गया है वह सब फरार है बाकी इस पर अलीना की अभी शाड़ी कैसी है सर वह भी होस्पिटल में अभी जाकर देखते हैं जब भी बाकी सीडिया सी बता रहे हैं इस पर उचितकारवाई करी जाए